स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चेनल एक्जाम वोरियर्स पर आज के वीडियो में बात करने वाले हैं राजसान हाउसिंग बोर्ड को लेकर लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि आपका जो डोक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन है वो चार से पांच दिन में आने के संभावना है यानि कि जो आने वाला वीक है इसके मंगलवार या बुदवार तक जो है आपका यहाँ पर डोक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन आ सकता है साथ ही last video में ये भी बताया गया था कि document verification का जो notice है उसको आने में देरी होने का मुख्य कारण जो बताया गया था वो था ex-service man के reservation को लेकर यानि कि जो पहले result आया था सभी category का यानि कि सभी जो post है उनका तो उसमें जो है ex-service man के reservation है उसको लेकर यहाँ पर जो है result में बदलाओ हो सकता है जो पहले result आया था उसकी जगे अब नया result आने के chance बनते हैं क्योंकि पहले ex-service man का जो reservation था उसको वहाँ पर नहीं अपनाया गया था तो अब यहाँ पर फिर से result आने की पूरी संभावना है और इसी के बारे हमने last video में बात की थी कि एक service man का reservation है उसको लेकर यहाँ पर result वापस आ सकता है और अब जो है आज कई अब भेड़तों के उस video पर question भी उन्होंने पूछे हैं कि revise result किस बात को लेकर आएगा या किस post के लिए आएगा तो यहाँ पर सभी post को लेकर revise result आ सकता है क्योंकि उसमें भी यही का गया था कि एक service man के कारण जो है यहाँ पर document verification में देरी हो रही है तो 4-5 दिनों में possible है कि आप सभी के लिए document verification का notice जारी कर दिया जाएगा तो सबसे बड़ी बात यह है कि आने वाले समय में आपका फिर से एक बार result आ सकता है और result आने के बाद जो है आपके 10-12 दिनों में आपके document verification यहाँ पर notification आ जाएगा और यहाँ पर आपका document verification complete करवा लिया जाएगा यानि कि 15 जनवरी से पहले आपका document verification होने के पूरे chance है जहाँ तक बात है revised result की तो इसमें यह हो सकता है कि कई अब भेड़ती जिनका पहले आपर selection हो गया था उन्हें जो है अपना roll number इस बार देखने को नहीं मिले क्योंकि अगर यहाँ पर दूसरे केटेगर यानि कि अगर reservation को एक सर्विसमें का reservation अगर पहले नहीं अपना यह जा रहा है तो काफी अब बेड़ती है आपर बाहर हो सकते हैं जिनका roll number इहाँ पर उनको पहले result में देखने को मिला था और काफी एक सर्विसमें जो आपर शामिल हो सकते हैं क्योंकि एक सर्विसमें को लगबग 12.5% reservation होता है तो अगर बात करें junior accountant की तो junior accountant में 50 post है तो 50 post और 12.5% अगर हम बात करें तो लगबग 6-7 post जो है उनके लिए है तो अगर वो यहाँ पर सम्मिलित नहीं हुएते पहले तो इस बाद 6-7 एक सर्विसमें को सम्मिलित किया जाएगा तो यहाँ पर 6-7 अब बेड़ती बाहर हो सकते हैं second चीज़ यह है कि अगर कोई reservation को लेकर कोई दूसरा मामला है तो भी यहाँ पर जो है आपका revise result जरूर आएगा यानि कि आपको यह मानके चलना है कि सभी post के लिए आपका revise result आने वाला है और यहाँ पर काफी बेड़ती बाहर हो सकते हैं और काफी बेड़ती को यहाँ पर फिर से यानि कि उन्हें शामिल किया दे सकता है तो document verification से पहले आपका एक बार revise result जरूर आएगा दूसरी बात यह है कि आपका जो revise result आएगा उसके बाद आपका document verification 10 से 12 दिनों में करवा लिया जाएगा और जो आपका result है जैसा कि पहले भी बताये गया तक result आपका जनवरी के final result है जनवरी के महीने में आपको end तक देखने को मिलेगा जहां तक बात है आपके जोइनिंग की तो जोइनिंग भी आपको जल्द से जल्द दी जाएगी क्योंकि आपको पता है housing board ने काफी जल्दी इस भरती को complete करवाया है आचार सहीता के कारण यहापर दो मीने की देरी हुई है वरना अगर यह उस समय हो जाता document verification अगर यह सब चीज़ हो जाती तो अभी तक जोइनिंग भी मिल सकती थी तो लगबग जो है यहापर काम काफी जल्दी होगा और जहात तक अनुमान है 15 फरवरी तक आपको यहापर जोइनिंग मिल सकती है तो यह था हमारे वीडियो जिसमें हमने बात की है last वीडियो को लेकर क्योंकि वहापर अभ्यरतों को यही प्रश्ण था कि revise result आएगा तो revise result जरूर आएगा क्योंकि यहापर reservation की बात है तो revise result जरूर निकाला जाएगा इसके लावा अगर कोई प्रश्ण हो तो आप comment box में पूछ सकते हैं और और अधिक जानकरी के लिए आप housing board से संपर्क कर सकते हैं उनके telephone पे भी call कर सकते हैं या आप वहापर जाकर उनसे संपर्क कर सकते हैं वैसे अनुमान यही है कि बुद्वार तक जो है आपका यहापर कोई ना कोई notification आपको देखने को मिलेगा और सबसे बड़ी बात तो यह है कि पिछले जितने भी notification housing board ने जो अपने website पर डाले हैं तो वह notification भी उन्होंने वहाँ से हटा दिया है तो आप समझ सकते हैं कि आपका result जो है वापस आने वाला है इसलिए उन्होंने अपने पूराने notification हटा दिया है आप चाहे तो वहाँ पर जाकर check कर सकते हैं आपको आपको कोई notification देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि वहाँ से अटा दिये गहें और आपको जल्द से जल्द नए notification देखने को मिलने वाले हैं तो यह था हमारे वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो like and share जरूर किजेगा और अगर आपको क्वेश्चन है तो आप comment works में पूछ सकते हैं थैंक्यू जहिंद जे भारत